हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? मैं अनुज कुमार सिंह Shiksha Dham से। बीकॉम सेमेस्टर वन, अभी बच्चे ट्वेल्थ पास हो आउट होके, वैसे तो ट्वेल्थ का रिजल्ट काफ़ी पहले आ गया था, लेकिन एडमिशन होना ना होना, कट ऑफ आना ना आना, सी यू टी, एम सी क्यू, बच्चे पजल थे, इसलिए कुछ मैंने क्लासेस थोड़ी थोड़ी करके अपलोड करी है। आज से जो मैं ये वीडियो डालने जा रहा हूँ, हम किस तरीके से पढ़ेंगे, क्या स्ट्रेटेजी रहेगा, वो पूरी डिटेल आज हम जानेंगे सेमेस्टर वन के लिए। चाहे बच्चा प्रोग्राम का हो चाहे बच्चा ऑनर्स का हो, दोनों बच्चों के लिए बेनिफिशियल रहेगा, बीकॉम प्रोग्राम या बीकॉम ऑनर्स, या फिर बच्चा और किसी अदर सब्जेक्ट का भी जिनका के financial account है जिनके पास बीकॉम के अंदर, उनके लिए भी ये बेनिफिशियल वीडियो रहेगा। सर बात करते हैं हम कि बीकॉम सेमेस्टर वन के अंदर, क्योंकि इस बार न्यू सिलेबस आया है, तो सबसे पहले कुछ मैं बात बता दूं सिलेबस के ऊपर, थोड़ा सा डिस्कस कर लूं कि सर सिलेबस में क्या बदलाव आया है और क्या-क्या चीजें नई आई हैं आपके सिलेबस के अंदर। हम पहले वो जान ले, वो ज़्यादा हमारे लिए ज़रूरी है। चलिए सर, सबसे पहला हमारा यूनिट पाँच है। अगर मैं यूनिट की बात करूं तो सर यूनिट अगर पाँच है तो किस किस तरीके से पाँच है। यूनिट वन, सर यूनिट वन के अंदर आपका थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क ऑफ अकाउंटिंग, इसके बाद यूनिट टू आ जाता है, यूनिट वन का ही पार्ट है। यूनिट वन को दो पार्ट में बांटा गया है, ए और बी, और फिर आ जाता है हमारा बी का अकाउंटिंग प्रोसेस। ये आ, इसको मैं अगर देखूं तो ये मैं दोबारा रिपीट हो गया, इसको कट कर देते हैं, ठीक है। मैं थोड़ा डार्क ले लूं ये, ठीक है, ये है नहीं, ये कट कर देते हैं, ठीक है, फिलहाल के लिए। तो हमारा एक यूनिट वन है, यूनिट वन को इन्होंने दो पॉइंट में समझाया है। इसमें कहना है कि सर यूनिट वन में हम आपकी नॉलेज टेस्ट करेंगे, नॉलेज थ्योरी का, जो इलेवेंथ क्लास के अंदर आपने थ्योरी पढ़ा हो। जैसे कि मैं सिंपल सी बात करूं, आपको थोड़ा बहुत याद होगा गैप के बारे में, थोड़ा बहुत money measurement, going concern, accounting entity and etcetera, IFRS, ये यूनिट वन की बात करता है। अकाउंटिंग प्रोसेस भी थोड़ा इसका एडवांस वर्जन है, इलेवेंथ में जितना पढ़ा है वो उससे थोड़ा सा एडवांस है। तो सर एक यूनिट वन है, यूनिट वन में से आपके फिफ्टीन मार्क्स के क्वेश्चन बनेंगे। यूनिट वन में से आपके फिफ्टीन मार्क्स के टोटल सेवेंटी फाइव मार्क्स का पेपर आएगा। पांच क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे, और वैसे तो और में भी चॉइस में रहेगा, लेकिन पांच क्वेश्चन करने होंगे, ईच फिफ्टीन मार्क्स का पेपर आपका रहेगा। तो यूनिट वन पूरा थ्योरी है सर इसके अंदर। हाँ, अब जो बच्चे साइंस साइड के थे उन्होंने अगर कॉमर्स लिया है, आर्ट साइड के बच्चों ने कॉमर्स लिया है, तो उनके लिए काफी जानकारी, उनके लिए ये जानकारी कि उनको ये सारा दोबारा पढ़ना पड़ेगा।
यूनिट टू की बात कर लेते हैं, business income accounting, property plant equipment valuation of inventory. Sir basically देखा जाए तो इसके अंदर डी पार्टीशन है, डी चार पॉइंट। एक सबसे पहले ये ए एस नाइन जो है रेवेन्यू रिकॉग्नाइजेशन आपका, सॉरी बिजनेस कॉन्सेप्ट एंटिटी, ये भी आपका देखा जाए तो ये सर थ्योरी है, ए पार्ट बी पार्ट में थ्योरी, सी पार्ट ये प्रैक्टिकल है, जिसको अकाउंट प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट, जिसको ए एस टेन अब बोलते हैं, पहले ए एस सिक्स बोला करते थे। और मैं साधारण की बात करूं तो ये डेप्रीशिएशन वाला चैप्टर है। सर डेप्रीशिएशन चैप्टर तो हमने ग्यारहवीं में भी किया हुआ है, तो जितना इलेवेंथ में किया है ना उससे एडवांस आ जाता है यहाँ पे। सर यहाँ पे चेंज मेथड आ जाता है, यहाँ पे प्रोविजन में चेंज मेथड आ जाता है, तो कुछ इसमें एक्स्ट्रा पढ़ेंगे। तो सर यानी मैं यूनिट टू की और एक इन्वेंट्री जो आज से पहले नहीं पढ़ा है, इसके अंदर आपका लीफो एंड फीफो मेथड है। तो मैं मोटा मोटा बात करूं तो ये जो यूनिट है वो तीस नंबर का काफी महँगा यूनिट है, इसमें से दो सवाल बनेंगे आपके तीस यूनिट का, एक डेप्रिसिएशन में से, एक इन्वेंट्री में से और कुछ ए एस नाइन और थ्योरी में से। तो काफी महँगा है ये, इसलिए मैं कहूँगा इसके अंदर से ये बनने वाला है। तो तीस नंबर तक के सवाल आने की पूरी संभावना है इसमें से। Unit three financial statement sole proprietary non profit organisation, sir दो हैं। पहले हालाँकि ये ऑप्शन में आया करता था, मेरे हिसाब से मैं थोड़ा ऊपर कर दूँ, पहले हालाँकि ये ऑप्शन में आया करता था, लेकिन अब ऑप्शन में आने के चांसेस हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं। सर पंद्रह नंबर का क्वेश्चन इसमें से आना तय है, फाइनल अकाउंट और एनपीओ। फाइनल अकाउंट, अब आप सभी की मैं बात करूँ, फाइनल अकाउंट तो आप सभी बच्चों ने पढ़ा होगा, लेकिन ग्यारहवीं क्लास में कोविड के ड्यूरेशन में काफी सारी चीजें कट कर दी दी गई थी जो आपको नॉलेजेबल नहीं होगा, और नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन को भी काट दिया गया था लास्ट लास्ट टाइम पे, तो शायद उसकी भी नॉलेज ना हो आपको। इसलिए मैं कहूँगा ये दोनों यूनिट नए हैं, क्योंकि जब आप अपने सीनियर से पूछेंगे तो वो एक ही बात बोलेंगे कि अरे ये तो ग्यारहवीं का सारा है, आप खुद कर लोगे। बट समस्या यहाँ पे ये है कि ग्यारहवीं में भी हमारे सिलेबस में से ये चीजें काट दी गई थी, तो इन चीजों का खासा ध्यान रखेंगे। सीनियर बिल्कुल सही बोल रहे हैं, इलेवन से रिलेटेड है, मैं उनकी बात गलत नहीं कह रहा, लेकिन हाँ आपने ये टॉपिक ग्यारहवीं में काट दिए थे सीबीएसई वालों ने, तो आपने पढ़े ही नहीं, तो जब नहीं पढ़े तो आपके लिए नया ही है। तो मैं जो सिलेबस करवाऊँगा कंप्लीट बिल्कुल जीरो लेवल से, मैं मान के चलूँगा कि आप आर्ट्स के बच्चे हो, आपको कुछ नहीं आता, आपको एबीसीडी से स्टार्ट करेंगे और एंड तक लेके चलने वाले हैं, ठीक है ना। चलिए सर यूनिट फोर है आपका, इसके अंदर हमारा क्या है, अकाउंटिंग डिपार्टमेंटल, लीज और ब्रांच, ये भी पूरा प्रैक्टिकल है। सर ये कंप्यूटराइज अकाउंटिंग का है, ये कंप्यूटर टैली वगैरह से रिलेटेड थोड़ी बहुत जानकारी दी गई है जिस पे भी हम डिस्कस करेंगे। तो इस तरीके से पाँच यूनिट है। पाँच यूनिट को अगर मैं मेजरली फिर से डिफाइन करूँ ना, तो पाँच यूनिट में हमारे प्रैक्टिकल कितने चैप्टर निकल के आते हैं सर? प्रैक्टिकल निकल के आता है एक डेप्रीशिएशन चैप्टर है, नंबर दो इन्वेंट्री चैप्टर है, नंबर तीन ब्रांच चैप्टर है, नंबर चार डिपार्टमेंट चैप्टर है, जो प्रैक्टिकल है। नंबर पाँच फाइनल अकाउंट है। नंबर छह एनपीओ है। और सर नंबर सात लीज है। सर ये सात चैप्टर है जो आपने पढ़ने हैं और आपका एग्जाम जो होना है वो एग्जाम होना है आपका कब? सर मार्च के महीने में। तो जितने भी हम ये करेंगे कंप्लीट, तो पहली बात जितने भी क्लासेस होंगी सारी हंड्रेड परसेंट लाइव होगी और लाइव के साथ साथ आपको रिकॉर्डेड मोड में भी एप्लीकेशन पे मिल जाएगा। और साथ के साथ जैसे ही एप्लीकेशन पे होगा वो आप कैसे भी देख सकते हैं। जो बच्चे अभी क्योंकि नए होंगे तो नए होने के साथ साथ मैं बात करूँगा कि इसके अंदर ऐसा रहेगा कि जो बच्चे नए हैं उनको, चाहे साइंस का बच्चा हो चाहे कोई और अदर सब्जेक्ट का, उनको बेसिक लेवल से बिल्कुल स्ट्रेटेजी बताया जाएगा, उसके अकॉर्डिंग हम लेके चलने वाले हैं। तो कुछ हमारे ये चैप्टर्स हैं, मैंने वेटेज भी बता दिया सर। और दूसरे लैंग्वेज में अगर वेटेज की मैं बात करूँ तो सर ये आपका पंद्रह नंबर का आना तय होता है। सर ब्रांच भी पंद्रह नंबर का आना तय होता है, डेप्रिसिएशन इन्वेंट्री पंद्रह से तीस नंबर और लीज सेवेंटी फाइव का आएगा। हम बाकी चर्चा बाद में करेंगे। हम सारा का सारा सिलेबस पूरा जीरो लेवल से कंप्लीट करने वाले हैं, जिसमें आपको कोई परेशानी नहीं होगा। ज्यादा मैं यूट्यूब पे भी वैसे हालाँकि ये सिलेबस अपलोड कर दूँगा, जितने बच्चे हैं ज्वाइन होना चाहते हैं वो हो सकते हैं। डीयू के अंदर इसके लिए अब बुक कौन सी लगेगी, ये क्या लगेगी, ये भी हम बातें कर लेते हैं। सर हम बुक की बात करें तो बड़ी सिंपल सी बात है। अगर बुक की बात करें हम, अगर मैं बुक की बात करूँ तो सर बुक आपका लगने वाला है जे आर मोंगा। डीयू का आप किसी रेगुलर कॉलेज में है, कॉरेस्पॉन्डेंस में है, आपके टीचर ने रिकमेंडेशन कर दिया होगा, प्रोफेसर ने रिकमेंडेशन कर दिया होगा जी आर मोंगा, तो मैं भी बिल्कुल यही बेस मान के चलूँगा जे आर मोंगा। अब दूसरी बात आती है सर इसके अलावा क्या करना चाहिए, प्लस मैं इसके साथ आपको पास्ट टेन ईयर के पेपर भी करवाऊँगा, पास्ट टेन ईयर के पेपर। इसके नोट्स असाइनमेंट पे वर्क चल रहा है अभी और होपफुली नेक्स्ट वीक तक मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा। सर ये टेन ईयर कहाँ मिलेगा? नियर बाय। आप देखिए अभी नए हैं, आपको पता नहीं होगा कि पेपर का स्ट्रेटेजी क्या हो, प्लानिंग क्या हो, तो जैसे ही पेपर आएगा तो नियर बाय आप शॉप कहीं भी जाएँगे तो वहां पे मिल जाएगा। जो टेन ईयर अपडेट करने वाला हूं, क्योंकि मैं काफी टाइम से टेन ईयर जो आपके डीयू के पेपर होते हैं उसको मैं आंसर जो मैं लिखने का काम कर रहा हूं, तो सो that आपको थोड़ा सा, तो आप बिल्कुल टेंशन ना ले, पेपर कैसा आएगा नहीं आएगा मैं बता देता हूँ। टेन ईयर कैसा होगा, कुछ बच्चे पूछना चाहते हैं सर टेन ईयर का मतलब, मैं कवर पेज दिखा देता हूँ। सर कवर पेज कहाँ है? टेन ईयर का कवर पेज अगर हम देखना चाहें चलिए ये देखिए आपके सामने टेन ईयर है, जो शिवदास का टेन ईयर है, शिवदास का टेन ईयर होगा, जिसके अंदर ये तो वैसे सेमेस्टर पाँच के बच्चे तो मुझे जानते हैं, अपने जिस सीनियर से पूछेंगे तो उन्होंने कहीं ना कहीं मेरी वीडियो से पढ़ा होगा, तो होपफुली आपको भी थोड़ा सा बहुत आ जाएगा। ये टेन ईयर आएगा आपका, जिसके अंदर मैं पिछले दस सालों के क्वेश्चंस पेपर आंसर और वो मैं जो क्लास के अंदर प्रैक्टिस भी करवाऊँगा और रिवीजन भी होने वाला है आपका। तो यानी क्लास में बात करूँ तो क्लास के अंदर मजा आने वाला है। क्लास के अंदर हम क्या-क्या सॉल्व करेंगे सर, हम बुक सॉल्व करने वाले हैं, बुक के क्वेश्चंस करेंगे सर। दूसरा पास्ट ईयर के पेपर सॉल्व करेंगे सर, पास्ट ईयर के पेपर यानी उसके विद सॉल्यूशन, सारी चीजें डिस्कशन। और क्या होगा सर, और आपके टेस्ट भी होंगे जो कि लाइव टेस्ट रहेंगे और लाइव चेक करके मिल जाएँगे, और आपको पीडीएफ कुछ नोट्स भी मिल जाएँगे, नोट्स। बाकी मैं हर बच्चों को रिकमेंडेशन करूँगा कि सर आप जे आर मोंगा बुक खरीद ले, मार्केट में नियर बाय किसी शॉप पे अवेलेबल है। टेन ईयर भी आपको बाय कुरियर भी घर पे डिलीवर किया जा सकता है। हार्डली कॉस्ट 150 के अराउंड रहता है इसका, जो कि नियर बाय शॉप से खरीद सकते हैं। हर बच्चा खरीदेगा। आपके कॉलेज में जब जाएँगे पेपर देने तो मेरे हिसाब से अगर बीस हजार बच्चे हैं तो बीस के बीस हजार बच्चों के हाथ में टेन ईयर आपको देखने को मिलेगा जिन्होंने इसी से पढ़ाई करी है। तो सीधी सी बात थी कि हम ये सिलेबस प्रोवाइड कर रहे हैं अभी फिलहाल के लिए। जैसे कि मैं बात करूँ, अभी मैं जो कोर्स लॉन्च कर रहा हूं वो बारह सौ पचास रुपए एम आर पी है, बट आज प्री के लिए आज मैं ओपन करवा देता हूं इस कोर्स को। आपको सेवन डबल नाइन में ये पूरा का पूरा कोर्स अवेलेबल हो जाएगा, जिसके अंदर कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं है, कुछ भी नहीं है। अनलिमिटेड व्यूज हैं, अनलिमिटेड आप डाउनलोड भी कर सकते हो, सारे एक्सेस है। आप लैपटॉप पे देखना चाहते हो लैपटॉप पे देखिए, आप पीसी पे देखना चाहते हो पीसी पे देखिए, किसी पे भी कर सकते हैं। तो मैं ये थोड़ा सा ये मैंने प्राइसिंग रखी है आपके लिए कि इस तरीके से हमारा पूरा का पूरा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। तो आप जितनी जल्दी से जल्दी आप ज्वाइन हो जाएँगे आपका सिलेबस नहीं होगा। हाँ, जब आप लेट ज्वाइन करेंगे तो आपको रिकॉर्डेड लेक्चर मिलेगा। अब लाइव, अब सर टाइमिंग क्या होगी सर, सबसे मेजर पॉइंट है कि सर क्या टाइम क्या होगी, तो आपकी टाइमिंग मैं रखने वाला हूँ M W F seven P M, M sorry six P M, six P M, छह बजे क्लासेस रहेंगी। आपके एग्जाम कब होंगे सर? एग्जाम हमारे होने वाले हैं सर मार्च के महीने में, मार्च के महीने में। सर हम जब इस इंस्टीट्यूट से ज्वाइन होंगे तो और कोई भी सब्जेक्ट आपके पास पढ़ाया जाता है? बिल्कुल, हमारे पास बिजनेस इंडस्ट्रियल लॉ भी इस बार आने वाला है और साथ के साथ economics principle of micro economics भी आएगा। उसकी डिटेल वीडियो मैं अलग से सिलेबस के साथ बना दूँगा, जो टीचर्स हैं वो बना देंगे। तो बस छोटी सी जानकारी देनी थी, मिलते हैं हम इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो के लिए। तो ये हमारा सारा सेमेस्टर वन का सारांश था। अब मंडे से क्लासेस आपकी स्टार्ट हो जाएँगे। जिन बच्चों को रजिस्ट्रेशन करना है, एनरोल करना है, वो आप कर सकते हैं। थैंक यू सो मच, मिलते हैं हम अगले क्लास के अंदर।